दोस्तों, आज का ये वीडियो होने वाला है voltmeter installation के ऊपर। तो voltmeter इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हमें मीटर रिमूव करना होगा। तो मीटर रिमूव करने के लिए सिंपली सबसे पहले कनेक्टर रिमूव करना होगा, तो इस प्रकार से रिमूव हो जाएगा। नेक्स्ट हमको यहाँ से ये मीटर की जो केबल आती है speedometer की, इसको रिमूव करना होगा। तो इसको रिमूव करने के लिए सिंपली से लूज करना है प्लायर की मदद से, और ये सिंपली हमारा जो है बाहर आ जाएगा इस प्रकार से। इसको रिमूव करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है। तो इस प्रकार से हमारी मीटर केबल रिमूव हो जाएगी। नेक्स्ट स्टेप में हमें यहाँ पर स्क्रू दिया है, इसको रिमूव करना है। टोटल तीन नंबर होते हैं स्क्रू जो कि मीटर को रोक के रखते हैं। उसके बाद हम दूसरे नंबर का स्क्रू जो है रिमूव करेंगे और इसके बाद हमको तीसरा स्क्रू जो है रिमूव करना है और सिंपली हमारा जो मीटर है वो बाहर जाएगा। तो जल्दी से इसे भी रिमूव कर लेते हैं हम। एक मैग्नेट लेंगे और इस स्क्रू को बाहर निकाल लेंगे क्योंकि ये थोड़ा अंदर है। तो इस प्रकार से स्क्रू बाहर आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम जो है अपना तीसरा स्क्रू रिमूव करेंगे, तो इसको भी जल्दी से हम रिमूव कर लेते हैं और इस प्रकार से हमारा जो मीटर है वो बहुत ही ईजिली जो है बाहर आ जाएगा। तो जल्दी से स्क्रू को बाहर निकाल लेते हैं, तो इस प्रकार से बाहर जाएगा और इसके साथ ही हमारा मीटर जो है वो अपनी पोजीशन से बाहर आ जाएगा इस प्रकार से। नेक्स्ट है हमको मीटर के स्क्रू जो जितने भी सामने की ओर से दिए हैं इनको रिमूव करना है। तो रिमूव करने पे हमारा ये जो फ्रंट पैनल है बाहर जाएगा। सिमिलरली बैक पैनल पे भी जो स्क्रूज दिए हैं उनको रिमूव करना है और इसके बाद जो हमारे सारे स्क्रूज जो हैं वो बाहर आ जाएंगे और इस प्रकार से पैनल बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा मीटर जो है, मीटर की असेंबली वो बाहर आ जाएगी इस प्रकार से। इस ये हमारी मीटर की असेंबली हो गई पूरी, ये कुछ इस प्रकार की दिखती है, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर हम अपना speedometer voltmeter इंस्टॉल करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले इस नीडल को हम बाहर निकाल लेंगे। तो सिंपली इसको बाहर की ओर पुल करना है आपको और ये नीडल जो है बाहर आ जाएगी हमारी। तो जल्दी से इसे बाहर निकाल लेते हैं, इस प्रकार से ये बाहर आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे स्क्रू दिया है छोटा सा, इसको रिमूव करेंगे। स्क्रू रिमूव करने के बाद ये जो फ्रंट में पैनल लगा होता है ये बाहर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर क्लैम्प दिए रहते हैं, इनको रिमूव कर लेंगे और इस प्रकार से हमारा जो मीटर का मेन चिप होती है वो बाहर जाएगी। यहाँ पर एक डिफ्यूज़र दिया है, इसको हम बाहर निकाल लेंगे। यहीं पर अपना voltmeter लगाएंगे क्योंकि मेरी जो स्कूटी है वो एल एक्स मॉडल है, इसमें जो है साइड स्टैंड नहीं आता है, साइड स्टैंड इंडिकेटर, तो इसलिए यहाँ पर मैं voltmeter लगा लूँगा। तो कुछ इस प्रकार का voltmeter है। तो यहाँ पर ये प्रॉपरली जो है फिट हो जाएगा इस प्रकार से। ये मैंने लोकेशन इसके लिए सेलेक्ट कर ली है, यहाँ पर प्रॉपरली बैठेगा। तो मैंने जो मीटर का फ्रंट पैनल था उस पर होल कर लिया है। तो यहाँ पर मैं जो है इस जो हमारा voltmeter था छोटा सा, इसको यहाँ पर फिट करूँगा और इसकी कटिंग मैंने इसके साइज़ के हिसाब से कर ली है, जिसकी जिससे कि ये प्रॉपरली इसमें जो है फिट हो जाए और फिटिंग के वक्त हमको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम ना आए। तो कुछ इस प्रकार से हमारा जो voltmeter है वो इस स्लॉट में या इस होल में जो है प्रॉपरली बैठ जाएगा। तो कुछ इस प्रकार का ये दिखता है। इसके बाद जो है ये हमारा मीटर है, voltmeter है, वो यहाँ पर मैंने इस पैनल से इस वायर को बाहर निकाल लिया है। इसके बाद जो है मैंने यहाँ पर से जो क्लैंप रिमूव करे थे उनको वापस से लगा लिया है। नेक्स्ट यहाँ से मैंने वायर को निकाल लिया है और इसके बाद जो है नीडल हमने जैसे निकाली थी, सिंपली इसको भी वैसे ही लगा लेंगे। सिंपली इसको प्रेस करना है अंदर की ओर और नीडल अपनी पोजीशन पे जाके बैठ जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से जो नीडल है हमारी speedometer की वो अपनी पोजीशन पे जाके बैठ जाएगी। इसके बाद जो पीछे का पैनल था उसको वापस से लगा लेंगे हम इस प्रकार से सिंपली। इसके बाद इसके स्क्रूज भी टाइट कर लेंगे। पहले सबसे पहले फ्रंट पैनल भी लगा लेंगे हम। इसके बाद जो है सारे स्क्रूज टाइट कर लेंगे। तो सारे स्क्रूज मैंने यहाँ पर टाइट कर लिए हैं इस प्रकार से, दोनों साइड के फ्रंट से भी और बैक से भी। तो इस प्रकार का आप जो है प्रॉपरली फिट हो गया हमारा speedometer. और यहाँ पर मैंने एक कनेक्टर भी लगा लिया है voltmeter के लिए, यदि हमें कभी रिमूव करना हो तो इस प्रकार से आप जो हम अपने मीटर को वापस से इंस्टॉल कर लेते हैं। तो जितने हमने स्क्रूज रिमूव करे थे तीन, उनको हम वापस से लगा लेंगे और मीटर हमारा पहले की तरह इंस्टॉल हो जाएगा। ये दूसरा स्क्रू हम जो है लगा रहे हैं यहाँ पर। इसके बाद जो तीसरा स्क्रू है इसको भी लगा लेते हैं। तो जल्दी से इसे लगा लेते हैं इस स्क्रू को भी हम। इसके बाद जो हमने कनेक्टर रिमूव करा था इसको भी वापस से लगा लेंगे। इसको लगाना भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, सिंपली इसको प्रेस करना है और ये जाके लॉक हो जाएगा अपनी पोजीशन पे। इसके बाद जो इसका कवर आता है वाटर के बचाने के लिए उसको लगा लेंगे। इसके बाद हमने अपना फ्रंट हुड खोल लेना है और यहाँ पर से नेगेटिव टर्मिनल को लूज़ कर लेना है, क्योंकि हम यहाँ पर voltmeter का जो है नेगेटिव देंगे। तो मैंने voltmeter के नेगेटिव पे एक वॉशर को जो है अटैच कर लिया है, जिसके कि मैं इसको बैटरी पे सिंपली अटैच कर पाऊँगा। तो मैंने बैटरी का जो स्क्रू खोला था उसमें इस वॉशर को लगा लूँगा और इसको जो है बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ हम टाइट कर लूँगा यहाँ पर। तो इस प्रकार से जो है ये बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ प्रॉपरली अटैच हो जाएगा। अब जो है नेक्स्ट हमको पॉजिटिव कनेक्शन देना है। तो पॉजिटिव कनेक्शन देने के लिए यहाँ पर कपलर रिमूव करूँगा और जो है इसमें जो है इसको प्रॉपरली इंस्टॉल कर दूँगा। तो इसको सिंपली तो कपलर को खोल के इसमें रेड वाला जो ब्लैक वाला टर्मिनल जो होता है उसमें हम इसको लगा लेंगे। ब्लैक वाले टर्मिनल में जब हम इग्निशन ऑन करते हैं तभी करंट आता है और रेड वाले में हमेशा करंट रहता है। तो हमको इसको ब्लैक वाले में लगाना है। तो मैंने यहाँ पर ब्लैक वाले में लगा के हम कपलर को जो है फिर से बंद कर देंगे और इस प्रकार से हमारे कनेक्शन जो है पूरे हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर जो है अपना हेडलैम्प कवर और हुड इंस्टॉल कर दिया है। तो ये voltmeter कुछ इस प्रकार का दिखता है, काफ़ी डिसेंट लुक है इसका और प्रॉपरली यहाँ पर स्नगली ये फिट हुआ है। तो इसके बाद हम इसका नाइट मोड देखते हैं। तो नाइट मोड कुछ इस प्रकार का है, थर्टीन वोल्ट ये शो कर रहा है, twelve point nine thirteen volt. तो इस प्रकार से हमारा जो voltmeter है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.